इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय ते रह अभियाह का राज्य यारोबाम के अठारावे वर्ष में अभियाह यहुदा पर राज्य करने लगा वह तीन वर्ष तक यरुशले में राज्य करता रहा और उसकी माता का नाम मिकायाह था जो गिबावासी उरियल की बेटी थी और अभियाह और यारोबाम के बीच में लड़ाई हुई अभियाह ने तो बड़े योद्धाव का दाल अर्था चार लाख छटे हुए पुरुश लेकर लगने के लिए पांती बंधाई और यारोबाम ने आठ लाख छटे हुए पुरुश जो बड़े शूर्विरी थे लेकर उसके विरुद्ध पांती बंधाई तब अभियाह समारेम नाम पहाड पर जो एप्रेम के पहाड़ी देश में हैं खड़ा होकर कहने लगा हे यारोबाम हे सब इसराइलियो सुनो क्या तुमको न जानना चाहिए कि इसराइल के परमिश्वर यहवा ने लोनवाली वाचा बांध कर दाउद को और उसके वन्ष को इसराइल का राज्य सदा के लिए दे दिया है तो भी नबात का पुत्र यारोबाम जो दाउद के पुत्र सुलेमान का करमचारी था वह अपने स्वामी के विरुद्ध उठा है और उसके पास हलके और ओचे मनुष इकटा हो गये है और जब सुलेमान का पुत्र रहुबियाम लड़का और अल्हण मन का था और उसका सामना न कर सकता था तब वे उसके विरुद्ध सामर्थी हो गए और अब तुम सोचते हो कि हम यहवा के राज्य का सामना करेंगे जो दाउद की संतान के हाथ में है क्योंकि तुम सब मिलकर बड़ा समाज बन गए हो और तुम्हारे पास वे सोने के बचड़ी भी है जिन्हें यरोबाम ने तुम्हारे देवता होने के लिए बनवाया क्या तुमने यहवा के याजकों को अर्थात हारून की संतान और लेवियों को निकाल कर देश देश के लोगों की नाई याजक नियुक्त नहीं कर लिये जो कोई एक बच्ड़ा और साथ मेंधे अपना संसकार कराने को ले आता तो उनका याजक हो जाता है जो इश्वर नहीं है परंतु हम लोगों का परमेशुवर यहवा है और हमने उसको नहीं त्यागा और हमारे पास यहवा की सेवा टहल करने वाले याजक हारून की संतान और अपने अपने काम में लगे हुए लेविये है और वे नित्य सवेरे और सांच को यहवा के लिए होमबली और सुगंद द्रव्यका धूप जलाते है और शुद्ध मेज पर भेट की रोटी सजाते और सोने की दिवट और उसके दीपक सांच सांच को जलाते है हम तो अपने परमिश्वर यहवा की आज्याओं को मानते रहते हैं परंतु तुमने उसको त्याग दिया है और देखो हमारे संग हमारा प्रधान परमिश्वर है और उसके याजक तुम्हारे विरुद्ध सांस बांद कर फूकने को तुरहिया लिये हुए भी हमारे साथ है हे इस्राइलियो अपने पुरोजों के परमिश्वर यहवा से मत लड़ो क्योंकि तुम कृतार्थ न होगे परंतु यारोबाम ने घातक को उनके पीछे बहेज दिया वे तो यहुदा के सामने थे और घातक उनके पीछे थे और जब यहुदियों ने पीछे को मुह फेरा तो देखा कि हमारे आगे और पीछे दोनों और से लड़ाई होने वाली है तब उन्होंने यहोवा की दोहाई दी और याजक तुरहियों को फुकने लगे तब यहुदी पुरुषों ने जैजेकार किया और जब यहुदी पुरुषों ने जैजेकार किया तब परमिश्व प्रमिश्वर ने उन्हें उनके हाथ में कर दिया और अभियाह और उसकी प्रजाने उन्हें बड़े मार से मारा यहां तक कि इस्राइल में से पांच लाख छटे हुए पुरुश मारे गए उस समय तो इस्राइली दब गए और यहुदी इस कारन प्रबल हुए कि उन्होंने पित्रों के परमिश्वर यहवा पर भरोसा रखा था। तब अभियहा ने यारोबाम का पीछा करके उससे बेतेल, यशाना और एप्रोन नगरो और उनके गाउं को ले लिया। और अभियहा के जीवन भर यारोबाम फिर सामर्थी न हुआ। निदान यहवा ने उसको ऐसा मारा कि वह मर गया, परन्तु अभियहा और भी सामर्थी हो गया, और चवदह स्त्रिया ब्याहली, जिन से 22 बेटे और 16 बेटिया उत्पन्न हुई, और अभियहा के काम और उसकी चालचलन और उसके वच्चन इद्दो नभी की कथा में लिखे है से 22 बेटे, और भी से 22 बेटे में लिखे हैं लिखे हैं, बीग की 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 जाएल वी है यहान